Hello guys, welcome back to my YouTube channel. तो गाइस आप सब कैसे हो? I hope आप सब ठीक ठाक होंगे। तो गाइस आज मैं आपको Cucumber raita बनाना सिखाऊंगी। तो गाइस सबसे पहले मैंने एक Cucumber ले लिया है। तो मैंने अब इसका छिलका निकाल लेना है और इसको मैंने ग्रेट कर लेना है। तो मैंने दो प्याज लिए हैं, इनका छिलका निकाल लिया है और इनको मैंने चॉप्ड कर लेना है। और मैंने चार चिलीज़ ली है, इनको भी मैंने चॉप्ड कर लेना है। और मैंने एक टमाटर लिया है, इसको भी मैं चॉप्ड कर लूँगी। इसके बाद फिर मैंने एक अनार लिया है, इसके भी मैं दाने निकाल लूँगी। और मैंने कुछ धनिया की पत्तियाँ ली हुई हैं और इन सबको मैंने चॉप्ड कर लेना है और दाने निकाल लेने हैं और ग्रेट कर लेना है किसी को। ये देखिए मैंने सबको ग्रेट कर लिया है, चॉप्ड कर लिया है और दाने निकाल लिए हैं सबके। ये देखिए इस तरीके से। तो सबसे पहले मैंने बाउल ले लेना है। उसके बाद मैंने 250 ग्राम कर्ड लेना है। तो 250 ग्राम कर्ड में पाँच कड़छी आराम से आ जाती है। तो मैंने पाँच कड़छी दही की बाउल में डाल दी है। दही ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए, दही थोड़ा हल्का सा मीठा होना चाहिए, तब रायता खाने में बहुत अच्छा लगता है। तो मैंने एक बाउल भरकर चॉप्ड ओनियन डाल दिया है और ग्रेटेड Cucumber जो रखा था एक मैंने वो भी ऐड कर लिया है। फिर मैंने जो चिलीज़ थी चॉप्ड करके रखी वो भी डाल दी है। उसके बाद फिर मैंने आधी ग्रेटेड कैरेट डाल दी है इसमें। और इसके बाद फिर मैंने इसमें, अब ये छोटा पड़ रहा है बाउल, तो मैंने इसको बड़े बाउल में ट्रांसफ़र कर दिया है। तो तब मिक्सिंग करने में अच्छा रहता है। तो अब मैंने इसमें चॉप्ड किया हुआ टमाटर ऐड कर लेना है। और इसके बाद मैंने चॉप्ड green coriander ऐड कर लेनी है इसमें। ये leaves आपने ध्यान से देखना, leaves थोड़ी बारीक बारीक काटना। और इसके बाद जो मैंने अनार के दाने निकाले थे वो इसमें ऐड कर लेने हैं। इसके बाद फिर मैं इसमें rai powder ऐड करूँगी, यह वन टेबलस्पून है। इसके बाद फिर मैंने इसमें flax seed powder डालना है, यह भी एक टेबलस्पून है। इसके बाद फिर मैंने इसमें half tablespoon black pepper डालना है। Black pepper powder है ये, अगर आपके पास साबुत वाली होगी तो आप उसको पीस कर डाल सकते हैं। तो अब टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे। तो मैंने black salt डाला है वन टेबलस्पून। आप भी टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक कम या ज़्यादा रख सकते हैं।
खाने में यह रायता बहुत ही tasty होता है। इसके बाद मैंने half tablespoon red chilli powder डाल देना है। तो यह कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है और यह ज़्यादा तीखा नहीं होता है। इसके बाद मैंने half tablespoon tutti frutti add कर ली है। यह ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहे तो डालो, नहीं तो रहने दीजिए। तो अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और मिक्स आपको बहुत अच्छे से करना है इसको, ताकि सब आपस में अच्छे से मिल जाए। तो आप एक बार इसको बनाकर अपने घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। यह खाने में बहुत ही tasty होता है। आप इसको ब्रेकफास्ट में, लंच में, डिनर में कभी भी खा सकते हैं। इसका स्वाद बहुत ही अच्छा होता है। हमारे घर में हमारे बच्चों को यह रायता बहुत पसंद है, तो वह बार-बार मेरे से यह रायता बनवाते रहते हैं। तो आज मैं उनके लिए यह बना रही थी, तो मैंने सोचा क्यों ना आज मैं आपके साथ यह रेसिपी शेयर कर दूं। तो मिक्सिंग इसकी काफ़ी अच्छे से होनी चाहिए। बस यह अच्छे से मिक्स हो गया है। तो गाइस, आपको मेरी वीडियो कैसी लगती हैं कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो लाइक का बटन दबाइए, अगर नहीं आती है तो डिसलाइक का बटन भी दबा सकते हैं। तो अब मैंने रोस्टेड cumin seeds powder रखा है, तो अब मैं इसमें हाफ टेबल स्पून ये जीरा पाउडर ऐड कर लूँगी और इसको भी मैं अच्छे से मिला लूँगी। मैंने इसको तवा पे पहले अच्छे से रोस्ट कर लिया था, फिर इसको मैंने मिक्सी में ग्राइंड कर लिया था, फिर मैंने इसमें कुंडी में रख लिया था और अब कुंडी से ही मैं डायरेक्ट डाल रही हूँ। तो देखिए गाइस, मेरा रायता बनकर रेडी हो गया। अब आप इस रेसिपी को ज़रूर बनाइएगा। चलिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care. Thank you for watching.